अब आपके सारे फिसिक्स के देशिन माच जाउट का सफाया बस अपने फोन से कुशन की फोल्ट कीचो और तुरूंच वीडियो सिलूशन पाउट डाउलोट कीजिए डाउट राप अभी है फिर वाच्छाप कीजिए अपने डाउट्स आप चार्सो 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 बज यह परिएज के इस कुशन में कहारा है कि एक बॉषल जो हमच और यह कर रहा है कि छो हमके डाउल से और वहां ना लूट ऑहां किला है औरप सप्षेय करें है और वह पता है धुनी कि टो तक आजाता है ठीक है तुर हम कर रहे हैं कि वैलुशीटी और यहलोशीटी की ही करने के लिए ठीक है हम वो कुश्चन में क्या बूला होगा है कि सिंपल सा बूला होगा है कि माल लेते हैं कि यहां से यह हाई टैच है यहां से कोई बॉल को जाना हम ड्रॉप कर रहा है ठीक है पहले क्या को पहले तो वैलोसिटी जीरू होगा और यहां आएगा बैलोसिटी क कुछ आज़ाता है उपर की और ठीक है यह भी वहली पता नहीं इसको फिसके फिसको छोड़ से यह लिखते हैं कितना होता है अभी क्या होता है कि यह यह Many तू वहां तो यह चमप करता है ठीक है मतलब कि मुद्छाइं कि यहां पर दूँ तो चलिए हम सबसे पहले तो यहां से यहां तका कितना है d है और यहां से यहां तका कितना है d upon 2 दिया हुआ है ठीक है तो तहले हम पहले find करते हैं ठीक है यहां से अगर यहां तकाने में velocity यहां कितना हो जाएगा तो laws अगर motion लगाए तो v square equal to u square plus 2as के formula से हम निकाल सकते हैं ठीक है initial velocity क्या था यहां पर 0 था तो v equal to under root of under root of 2 into acceleration g into d v equal to under root 2 gd बोल सकते हैं gd का इसका भी root हो जाएगा root 2 under root gt gd ठीक है यह इतना velocity हो जाएगा तो हम यहां पर इसका velocity लिख लेते हैं इसको हम मिटाते हैं और यहां पर लिख लेते हैं velocity कितना velocity से यहां आड़ा होगा बढ़ते बढ़ते हो गया होगा under root 2 under root gd और अगर हम इस case की बात करें तो यह जो है उचला और ना फिर वापस d upon to height तक गया ठीक है यानि कि यहां कितना velocity हो गया हम इसको black pen से निकालते हैं यानि कि v square equal to u square plus 2as ठीक है final velocity यहां पर 0 चल लेता है तो 0 कर देते हैं u square equal to minus 2as ठीक है तो यहां से u square equal to minus 2 into acceleration की डिरेक्शन में है तो minus minus plus g into d upon 2 यहां cancel हो उसता है और u का value हमारे पास आसता है gd का root यानि कि root g into d यानि कि यह जो velocity होता है इसका root 2 times हो जाता है ठीक है सबसे पहली बत कि यहां पर जो है ने graph में हमको उतना दिखना भी नहीं था graph में हम direct answer कह सकते थे ए ठीक है graph से हम देख रहे है डारेक्ट हम answer कह सकते हम लेकर आपको समझाने के लिए हम इतना कुछ कर रहा है है यह कैसे कह सकते है यह क्योंकि थे देखिए पहले अगर velocity नीचे की direction में आ रही है ठीक है नीचे की direction में आ रही है तो देखिए यहां पर जो भी हैज्ट के बीच में graph है एक positive इक नीगेटिव में है यानि कि यह तो खत्म हो यह दोनों positive मैं इस में धोनों negative मैं दोनों घटम होगी यांनी यह होता हॉटा इह हो देखे अंडरuch में G यानि कि यह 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 स्ट्रेट कि है यानि कि यह तो होता नहीं यह सट्रेट लाइन है यानि कि Łप्सन यही हो सकता था ठिक है यह से obtечение कर सकते थे Г यहां पर देख्छ लिजए कि आप लोगा औहले जो है यह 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 यहां पर पर दीव हईड्स से हम गिराएं डीएट से गिराएं रहे गए पाइलную Funker यहां पर 0 था कुछ है था 0 और फिर जाते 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 कुछ फालक रह गया और फिर यह भी दिखिये यहाँ पर कम दिखाई दे रहा है यह वेलोसिटी कम है और यह वेलोसिटी जादा यानि कि यह वेलोसिटी जादा था कर दो चिह ऑर यह कम था अन्डर आम ग कि अ एंसरा हमारा होगा ये